हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. P.S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Naja. Naja एक होम्योपैथिक दवाई है। इसको किस पावर में और किस सिम्टम पर, किस डिजीज़ में यूज़ किया जाता है, मैं आपको इसके विषय में डिटेल में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वैसे तो Naja एक हार्ट रेमेडी है। हार्ट में 10 तरह की प्रॉब्लम होती है, उसमें यह दवाई काम करती है। लेकिन हार्ट का सिम्टम बताने के पहले जो एक्स्ट्रा सिम्टम है पहले मैं उसको आपको बता रहा हूँ, उसके बाद जो है हार्ट का सिम्टम स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो दोस्तों, इसका पहला सिम्टम है, इसका पेशेंट जो है फियर्स ऑफ रेन। अगर बरसात हो रही है इसका पेशेंट डर जाता है। बरसात हो रही है, झमाझम बरसात हो रही है, कुछ आदमी इसको इंजॉयमेंट करते हैं, लेकिन जो है इसका पेशेंट एक कोने में बैठा रहता है। जब तक बरसात नहीं निकलती है तब तक अंदर ही बैठा रहेगा, बरसात निकलेगी तब बाहर जाएगा। तो ऐसे सिम्टम में Naja 200 दो दो बूंद करके हफ्ता में एक बार अगर लगातार कुछ दिन तक लिया जाए तो जो पेशेंट का फियर है रेन से, ये ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है ब्रेडिकार्डिया अप टू 45 बीट पर मिनट। इसमें पल्स रेट इतना ज़्यादा कम हो जाता है कि 45 तक आ जाता है। तो जब आपको कैसे मालूम पड़ेगा 45 आ गया है, आपकी आपको बेचैनी लगेगी, आपको सांस फूलने लगेगी, आपको तुरंत आप अपना ब्लड प्रेशर चेक करते हैं, आपका पल्स 45 आ रहा है। आप इसके बाद या तो डॉक्टर पास जाएंगे या इमरजेंसी में ईसीजी कराएंगे। तो आप डॉक्टर पास जाइए, ईसीजी कराइए। लेकिन अगर पल्स 40 और 45 के बीच में हार्ट बीट कर रहा है, आप जो है Naja 30 दो दो बूंद करके आधे आधे घंटे पर कम से कम 4-5 बार ले लीजिए। उसके बाद जब आपका हार्ट बीट आपका जब नॉर्मल हो जाएगा तो उसके बाद सुबह शाम 2 बार कर दीजिए और लगातार कम से कम एक महीना लीजिए, तो आपका जो है ये ब्रेडिकार्डिया जिसको बोलते हैं, ये आपका जो है हमेशा के लिए जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है many kind of mental problem. Mental problem कोई भी हो, मेंटल ओसीडी से लेकर एंजाइटी से लेकर डिप्रेशन से लेकर सिजोफ्रेनिया से लेकर बाइपोलर डिजार्डर से लेकर मेंटल प्रॉब्लम कोई भी हो, इसके हर एक मेंटल प्रॉब्लम में सामने सिर में दर्द होता है, फोरहेड एरिया में दर्द होता है। तो आप हेडेक की कितना भी दवाई खा रहे हैं नहीं ठीक हो रहा है। तो अगर आप एग्जैक्ट सिम्टम पकड़ में आ गया कि मेंटल प्रॉब्लम के साथ में अगर हेडेक बना हुआ है तो आप जो है Naja 200 पावर में सप्ताह में एक बार लीजिए, तो आपका जो मेंटल प्रॉब्लम के साथ में हेडेक बना हुआ है ये आपका जो है हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है कि लेफ्ट टेम्पल में पेन होता है, लेफ्ट टेम्पल में पेन होता है और लेफ्ट ऑर्बिट में, आई का जो ऑर्बिट होता है, लेफ्ट टेम्पल और लेफ्ट ऑर्बिट में पेन होता है। और ये ऐसा पेन होता है कि पेन होते होते जो है वॉमिटिंग हो जाती है और इसका दर्द जो है, दर्द आपका लेफ्ट टेम्पल में हुआ और लेकिन एक्सटेंडिंग टू ऑसिपुट, एकदम ऑसिपिटल एरिया में फैल गया और उसके साथ में नोशिया एंड वोमिटिंग हो रही है। तो अगर ऐसा सिम्टम मिलता है तो आप जो है Naja 30 पावर का दिन में तीन बार, तीन तीन बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लीजिए तो आपका जो लेफ्ट टेम्पल में दर्द हो रहा है, लेफ्ट ऑर्बिट में दर्द हो रहा है और एक्सटेंडिंग टू ऑसिपुट, एकदम ऑसिपुट तक पहुंच रहा है और साथ में नोशिया एंड वोमिटिंग हो रही है, तो आप इसको जो है नोशिया वोमिटिंग हो रही है तो जल्दी जल्दी लीजिए और जब नोशिया वोमिटिंग ठीक हो जाएगी तब दिन में तीन बार लगातार लीजिए, आपका इस तरह का प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों उसका अगला सिम्टम है एंजाइटी रहती है चेस्ट में, आपको पता नहीं चलता है कि क्या है, लेकिन आपको ये लगता है कि चेस्ट में एक तरह का अजीब तरह का एंजाइटी हो रही है। इसके बाद में दर्द भी होता है, पूरे चेस्ट में दर्द होता है, तो आप तो इसके लिए फिर आपको परेशानी होगी। तो अगर चेस्ट रीजन में एंजाइटी हो और चेस्ट रीजन में दर्द हो, स्टिचिंग दर्द हो, तो आप इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप चूँकि दर्द है तो आप Naja 30 दो दो बूंद करके तीन तीन घंटा पर चार पाँच बार लीजिए, आपका जो है चेस्ट में जो एंजाइटी है वो ठीक हो जाएगी और जो चेस्ट में दर्द हो रहा है वो भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों इसके अगले सिम्टम की तरफ बढ़ते हैं। इसका अगला सिम्टम है ड्रीम्स ऑफ सुसाइड। इसका पेशेंट जो है सपना देखता है कि हमने सुसाइड कर लिया है। तो ऐसे सिम्टम में, ऐसे मेंटल के विकार में आप जो है Naja 200, आप सपना देखें कि हम सुसाइड कर लिए हैं, ड्रीम्स ऑफ सुसाइड, ये पॉइंट होनी चाहिए। तो ऐसे पेशेंट को Naja 200 सप्ताह में एक बार लगातार लेने से, कुछ दिन कम से कम एक महीना में चार बार लेने से, तो जो ड्रीम्स ऑफ सुसाइड होता है वो ठीक हो जाएगा। दोस्तों इसका अगला सिम्टम यह है कि यह जो है छात्र और छात्राओं में अगर हार्ट की बीमारी होती है तो सबसे पहले आप Naja पर ध्यान दीजिए, क्योंकि Naja स्टूडेंट और गर्ल जो छात्र और छात्राएं हैं उनके ऊपर विशेष काम करती है। तो अगर छात्र और छात्राओं को हार्ट में दर्द है तो सबसे पहले आप Naja पर ध्यान दीजिए और जैसा सिम्टम रहे वैसा दवाई दीजिए। दोस्तों इसका अगला सिम्टम है कि यह डिप्रेशन, ब्लड स्पीच माने बोली बोलने में हचकिचाहट, आवाज़ ठीक से नहीं निकलता है, और सुसाइडल टेंडेंसी। अगर जो है किसी भी डिप्रेशन के केस में यह तीनों चीज़ मिलती है कि ब्लड स्पीच, डिप्रेशन और सुसाइडल टेंडेंसी, आँख बंद करके आप ये दवाई Naja 200 सप्ताह में एक बार दीजिए, उसका डिप्रेशन भी ठीक हो जाएगा, उसकी आवाज़ भी ठीक हो जाएगी और उसकी जो है सुसाइडल टेंडेंसी है ये भी ठीक हो जाएगी। दोस्तों इसका अगला सिम्टम है कि स्वेलिंग ऑफ द ईयर, अगल बगल पूरा सूज गया है लेकिन विदाउट डिस्चार्ज, डिस्चार्ज हो रहा है या, या विदाउट डिस्चार्ज हो रहा है लेकिन पूरा स्वेलिंग है, तो आपको बेलाडोना या रस्टेक्स देने की ज़रूरत नहीं है। तो कान के बाहर अगर पूरा स्वेलिंग है विथ और विदाउट डिस्चार्ज, तो आप जो है Naja लीजिए। Naja 30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लीजिए, तो आपका जो ईयर के ईयर के अंदर या ईयर के बाहर जो स्वेलिंग है वो आपकी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम यह है कि चोकिंग इन थ्रोट, गले में जो गला बंद हो जाता है, मुंह से आवाज़ नहीं निकलती है, क्योंकि चोकिंग इन थ्रोट ऐसा सिम्टम रेयर मिलता है। हमने अपना ज़िंदगी में ऐसा सिम्टम देखा है, गला पकड़ लिया है, गला जाम हो गया है, आवाज़ नहीं निकलती है, इसको बोलते हैं चोकिंग इन थ्रोट। और चोकिंग इन थ्रोट अक्सर कब होता है? जब ड्राई कफ, ड्राई कफ होते होते हुए चोकिंग ऑफ थ्रोट होता है। ऐसे सिम्टम में आप घबराइए मत, ऐसे सिम्टम में आप Naja 30 पावर में तीन तीन बूंद करके दिन में चार बार लीजिए, आपका जो है चोकिंग इन थ्रोट, जो गले में चोकिंग हो रहा है, ये प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, ये तो हो गया आपका Naja का एक जनरल सिम्टम। अब आप चलते हैं इसके हार्ट के ऊपर, क्योंकि हार्ट के ऊपर ही तो उसकी मेन क्रिया होती है। हार्ट में क्या होता है, पहला सिम्टम है एंजाइना। इसमें क्या होता है, गर्दन में दर्द हो गया, चेस्ट में दर्द हो गया, severe pain in the heart region, neuralgic pain, stitching pain. तो अगर आपको अचानक से दर्द हो जाएगा तो आप ईसीजी कराएंगे, डॉक्टर को दिखाएंगे, वो तो बाद में है। लेकिन जब आपको एंजाइना का पेन हो गया और वो दर्द एंजाइना का पेन गर्दन तक पहुंच गया, पीछे हॉस्पिटल रीजन में पहुंच गया, और ये दर्द जो है कंधा तक गया और कंधा से पूरे हाथ में गया, एंजाइना पेन हो गया, तो इसके लिए एक बहुत अच्छी दवाई है। आप जो है Naja 30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन से चार बार लगातार लीजिए, आपका इस तरह का एंजाइना का पेन, हार्ट का पेन आपका इस तरह से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, हार्ट से संबंधित अगला सिम्टम है पल्पिटेशन। इसका पल्पिटेशन ऐसा होता है कि बैठे बैठे पल्पिटेशन होता है, बोलने से पल्पिटेशन होता है, चलने से पल्पिटेशन होता है, और पल्पिटेशन इतना जोर होता है कि अनेबल टू टॉक, पेशेंट बात नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि पल्पिटेशन हो रहा है। तो अब वो, वो अपने धड़कन को ठीक करे कि आपसे बात करे, तो इसका पल्पिटेशन ऐसा होता है। तो Naja जो है कैसा भी पल्पिटेशन रहे कंट्रोल करती है, Naja कंट्रोल पल्पिटेशन। तो इसका जो है पल्पिटेशन की यह एक बहुत ही अच्छी दवाई है। दोस्तों, इसका अगला हार्ट से संबंधित सिम्टम यह है कि डैमेज्ड हार्ट। अगर किसी का हार्ट डैमेज हो गया है, कोई इन्फेक्शस डिजीज हुआ है और हार्ट डैमेज हो गया है, तो आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर रिपोर्ट में आ गया है कि आपका हार्ट डैमेज हो गया है, आप Naja 30 दो दो बूंद करके दिन में तीन बार, या तो ऐसे केस में जब डैमेज हो गया है तो ड्राप में नहीं चलेगा, तो Naja 30 चार चार गोली करके दिन में तीन बार लगातार कम से कम दो महीना लीजिए। आपका अगर इन्फेक्शस डिजीज से हार्ट डैमेज हो गया है तो आपका ठीक हो जाएगा। हार्ट से संबंधित अगला सिम्टम यह है और बहुत ही यूनिक सिम्टम है कि शरीर में दर्द कहीं भी रहे, उसका स्थान आके हार्ट में आएगा। मान लीजिए ओवरी का लीजिए, ओवरी में दर्द होगा तो लेकिन ओवरी का दर्द एक्सटेंडिंग टू हार्ट, तो दर्द कहीं भी रहेगा, अगर वो दर्द हार्ट तक आता है तो आप Naja पर ध्यान दीजिए। Naja 30 सुबह शाम लगातार देने से इस तरह का दर्द होता है, दर्द कहीं भी हो रहा है और उसका लास्ट में उसका पोजीशन वो सेटल होता है हार्ट के रीजन में। आप Naja आंख बंद करके दीजिए, Naja 30 दो दो बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए, पेशेंट की इस तरह की परेशानी, पेशेंट की इस तरह की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, कभी-कभी डिप्थीरिया रोग में डिप्थीरिया अगर ठीक हो जाता है तो उसके बाद में हार्ट का पैरालिसिस होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो अगर किसी बच्चे को या किसी एडल्ट को डिप्थीरिया हो गया है, वो किसी तरह ठीक हो गया है, उसके बाद भी आपकी जान नहीं बचती है, क्योंकि उसके बाद में हार्ट का पैरालिसिस होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो डिप्थीरिया के बाद में अगर ज़रा भी डाउट रहे, हार्ट की दिक्कत हो, हार्ट में प्रॉब्लम हो, आप ये दवाई लीजिए, Naja 30 लीजिए। हालांकि हार्ट के हर एक केस में आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है, अगर सिम्टम मिल जाता है तो, तो ठीक है, लेकिन फिर भी आप जो है एक डॉक्टर के अंडर में रहिए, लेकिन दवाई तो आप रखे रहिए अपने पास, क्योंकि चेस्ट में दर्द हो गया है तो आपको डॉक्टर चार घंटे बाद मिलेंगे, आपके पास में दवाई है तो आप दवाई चार बूंद खा लिए, आपको तुरंत आराम मिल गया। दोस्तों, इसका अगला सिम्टम है हार्ट से संबंधित। अगर किसी को गठिया बतास हुआ हो और ठीक हो गया है, उसके बाद में हार्ट की दिक्कत आ गई है तो उसमें ये काम करती है। गठिया बतास के बाद में हार्ट की प्रॉब्लम होने से आप Naja 30 दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लीजिए, या तो Naja 200 हफ्ता में एक बार लीजिए। गठिया ठीक होने के बाद में जो हार्ट की प्रॉब्लम होती है ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आज मैंने आपको Naja के कुछ सिम्टम बताया। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है तो आप हमको WhatsApp पे मैसेज करके अपना APPOINTMENT बुक कर सकते हैं। आशा आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।